हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel desi traveller में। दोस्तों आज मैं राजस्थान की जिस जगह पे आया हूँ वो है इसकी सिरोही डिस्ट्रिक्ट। सिरोही डिस्ट्रिक्ट में माउंट आबू एक हिल स्टेशन पड़ता है। तो माउंट आबू के अंदर दोस्तों एक म्यूजियम है, गवर्नमेंट म्यूजियम। तो अभी मैं उसके बाहर ही खड़ा हुआ हूँ दोस्तों। इसके अंदर चलते हैं और देखते हैं कि कैसा ये बना हुआ है, क्या इसकी एंट्री फीस है और क्या इसकी ओपनिंग टाइम है, किस किस दिन ये ओपन होता है। तो दोस्तों माउंट आबू का जो मेन सिटी सेंटर है यहाँ से हार्डली आधा किलोमीटर के डिस्टेंस पर है। ये चौराहा देख रहे हो आप, यहाँ से हार्डली 500 मीटर डिस्टेंस पर है, आधा किलोमीटर डिस्टेंस पर। और ये इधर बोर्ड लगा हुआ है माउंट आबू गवर्नमेंट म्यूजियम। तो इसके अंदर चलते हैं साथियों और दिखाता हूँ कि कैसा ये म्यूजियम बना हुआ है। राजकीय संग्रहालय गवर्नमेंट दोस्तों ये म्यूजियम है। लगभग लगभग हर डिस्ट्रिक्ट में एक म्यूजियम होता है। सो ये आप पॉज करके पढ़ सकते हो सारी इन्फॉर्मेशन। सोमवार के दिन ये बंद रहता है। सो बाहर से इसका इंटरफेस दोस्तों कुछ इस तरह से बना हुआ है। ऊपर बोर्ड लगा हुआ गवर्नमेंट म्यूजियम माउंट आबू। तो देखते हैं दोस्तों इसमें क्या कुछ देखने को हमें मिलता है नया। सो दोस्तों ये इसमें कुछ इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है इस म्यूजियम के बारे में कि कब बना था, किसने बनवाया था। तो आप वीडियो को यहाँ पर पॉज करके पढ़ सकते हैं। इसके एंट्री फीस की डिटेल्स लिखी हुई है, आप पढ़ सकते हो। जो इंडियन स्टूडेंट होते हैं उनके लिए 10 रुपये की टिकट है, अदरवाइज़ 20 रुपये की टिकट है। और जो फॉरनर होते हैं उनके लिए 100 रुपीज़ की टिकट है। तो चलते हैं दोस्तों इसके अंदर। ये इसका एंट्री गेट है। ये दोस्तों सिरोही डिस्ट्रिक्ट के अंडर में आता है माउंट आबू और उसका ये पूरा मैप बना हुआ है। तो ये इसका एंट्री गेट है दोस्तों। ये थोड़ा सही कंडीशन में नहीं है, इसलिए भैया ने बोला था जो टिकट दे रहे हैं कि ज़्यादा आप उस साइड मत जाना क्योंकि डेंजर कंडीशन में है, छत गिरी हुई है उसकी। अब ये गवर्नमेंट प्रॉपर्टी है दोस्तों, तो अगर ये प्राइवेट प्रॉपर्टी होती तो इसका अच्छे से मैनेजमेंट होता, अच्छे से देखरेख होती। चलिए बिना टाइम गवाए दोस्तों आज की वीडियो के मेन टॉपिक पे आते हैं। म्यूजियम के अंदर बहुत सारी चीज़ें रखी होती हैं पुरानी पुरानी, तो वही चीज़ें मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि इसमें क्या क्या चीज़ें रखी हुई हैं।
साथियों तो कुछ इस तरह के बर्तनों में पहले अनाज को स्टोर किया जाता था। आप ये जो देख रहे हो मिट्टी का पात्र बना हुआ है, इसमें अनाज को स्टोर किया जाता था। और ये आप जो घर देख रहे हो साथियों, पहले जो आदिवासी हुआ करते थे माउंट आबू में या मतलब जहाँ भी, कुछ इस तरह की उनकी जीवन शैली हुआ करती थी। ये इस घर के माध्यम से आप देख सकते हो। दैनिक उपयोग की सामान रखा हुआ है। और अगर इस स्टैचू की मैं बात करूं तो इस तरह के वस्त्र पहले के लोग यहाँ पर पहना करते थे माउंट आबू और उसके आसपास के क्षेत्र में। सो कुछ इस तरह की बहुत सारी चीज़ें इस म्यूजियम में रखी हुई हैं। आप इन सारी चीज़ों को देखिए, मैं थोड़ी देर में मिलता हूँ।
सो दोस्तों म्यूजियम का जो ऑफिशियली एंट्री है वो वहाँ से है और इसके पहले ये भी कुछ यहाँ पर रखी हुई हैं मूर्तियाँ, और ये मूर्तियाँ देखने में काफ़ी पुरानी लग रही हैं। तो मैं आपको ये भी व्यू दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए दोस्तों, ये मूर्ति रखी हुई है। हालांकि इसके बारे में कोई यहाँ पर शिलालेख या कुछ डिटेल्स वगैरह नहीं लिखी हुई है, लेकिन आप देख के महसूस कर सकते हैं कि ये कितनी पुरानी मूर्तियाँ हैं। मैं बैक कैमरे से पूरा ये व्यू दिखा देता हूँ। और ऐसी कतार में लगी हुई ढेर सारी मूर्तियाँ यहाँ पर रखी हुई हैं दोस्तों। तो दोस्तों ऐसे देखिए, इसमें करीब करीब 5 मूर्तियाँ स्टैचू यहाँ पे रखे हुए हैं और ऐसे ढेर सारे उधर भी रखे हुए हैं। ये जरा मैं आपको पास से दिखा देता हूँ। ये वाइट संगमरमर टाइप का इसमें पत्थर है जिसकी ये मूर्ति बनी हुई है। अब तो ऑलमोस्ट ये ख़राब हो चुकी हैं, लेकिन फिर भी म्यूजियम में ऐसी ही चीज़ें मिलती हैं दोस्तों। पुरानी जो चीज़ होती हैं वही चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं। ऐसी बहुत सारी मूर्तियाँ उसके अंदर भी रखी हुई हैं दोस्तों।
तो दोस्तों हम पढ़ नहीं सकते कि ये कितनी पुरानी मूर्तियाँ, यहाँ पे कोई ऐसा शिलालेख या कुछ स्टैचू के बारे में लिखा नहीं है, लेकिन ऐसे ही इसमें लाइन से बहुत सारी मूर्तियाँ लगी हुई हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। और ये वाला स्टैचू काफ़ी बड़ा है दोस्तों, देखिए आप, किसी हिंदू देवता का देखने से ये प्रतीत होता है।
ये सारे स्टैचू जो आप दोस्तों देख रहे हो ये बहुत ही पुराने हैं और माउंट आबू के आसपास जहां भी खुदाई के दौरान ये प्राप्त हुए थे वहां से ला करके इनको इस म्यूजियम में रखा गया है।
ये महावीर स्वामी की प्रतिमा प्रतीत होती है साथियों। तो साथियों वहाँ से ये पूरी लाइन लगी हुई है, ऐसे स्टैचू बहुत सारे रखे हुए हैं और ये काफ़ी पुराने स्टैचू हैं साथियों। अगर मैं आपके इसके इधर दीवार के साइड दिखाऊं तो दोस्तों ऐसे ही प्रतिमाएं इधर लगी हुई हैं, कुछ हमारे हिंदू देवी देवताओं की हैं, कुछ जैन धर्म के बारे में हैं। तो ऐसी अनेकों प्रतिमाएं दोस्तों इस म्यूजियम के बाहर रखी हुई हैं और बहुत सारी प्रतिमाएं इस म्यूजियम के अंदर भी रखी हुई हैं। सो दोस्तों इस म्यूजियम की अगर मैं हिस्ट्री के बारे में बात करूँ तो एक हिंदी के बड़े ही विद्वान हुए थे जिनका नाम था डॉक्टर संपूर्णानंद, जो कि हमारे राजस्थान के राज्यपाल भी रह चुके हैं दोस्तों। उन्होंने इस जगह को, इस बिल्डिंग को बनवाया था 1962 में। तो दोस्तों करीब करीब 60 साल के लगभग ये पुराना म्यूजियम हो चुका है और अभी सही कंडीशन में नहीं है। एक्चुअली गवर्नमेंट के अंडर में है, तो उस प्रॉपर्टी की अच्छी तरह से केयर नहीं की गई है दोस्तों, इसलिए उसके जो छत है वो गिरी हुई है। तो उस पार्ट को यूजली जो यहाँ पे भैया थे जिनकी यहाँ पे ड्यूटी है उस ये देख रेख करने की, वो ये एडवाइस देते हैं कि आप उस जगह मत जाइए, अदरवाइज छत गिर सकती है। सो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा होगा, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव रहा होगा आपके लिए वीडियो। और ऐसे ही ढेर सारे वीडियो देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को दोस्तों ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आते रहते हैं आपके लिए।